Hello my dear friends, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं UZMA, आपकी कंप्यूटर ट्रेनर, और आप देख रहे हैं CKC, that is computer knowledge centre, where your dreams come true. तो जैसे कि आप जानते हैं कि यहाँ पर हम लोग OLevel का क्लास कर रहे हैं। OLevel का फर्स्ट पेपर में जो आपका टॉपिक है internet and WWW, आज वो हम लोग पढ़ने वाले हैं। और उसके साथ साथ Hexadecimal to octal और octal to Hexadecimal conversion भी सीखेंगे। तो I hope इससे पहले की वीडियोस आपने देखी होंगी जिसमें नंबर सिस्टम काफ़ी कुछ पढ़ा दिया गया है, तो आगे भी देखिए। और internet में हमने यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें बताई हैं। उसके अलावा अगर आपको लगता है कोई टॉपिक छूट गया है या मिस हो गया है तो प्लीज़ आप कमेंट करके बता सकते हैं। और इसमें हर चीज़ उस तरह से बताई गई है जिस तरह से क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, तो आप अच्छे से देखिएगा, लास्ट तक रहिएगा वीडियो में, जिससे आपका कोई भी पॉइंट मिस ना हो। ओके, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। internet का टॉपिक कंप्लीट करने के बाद हम पढ़ेंगे सेकंड पेपर वेब डिज़ाइनिंग का, जिसमें HTML से स्टार्ट करेंगे और साथ साथ ऑफिस भी स्टार्ट रखेंगे, क्योंकि फर्स्ट पेपर में ऑफिस के अलावा बाकी सब कंप्लीट करा के ही हम वेब डिज़ाइनिंग स्टार्ट करेंगे। ओके, तो ऑफिस और सेकंड पेपर साथ में चलेगा और उसके बाद मैं कोशिश करूंगी फर्स्ट पेपर कंप्लीट होते ही सेकंड के साथ साथ थर्ड पेपर भी स्टार्ट कर दूं। ओके, तो चलिए देखते हैं हम लोग आज की वीडियो।
Fundamental of computer. जैसे कि आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर OLevel का फर्स्ट पेपर M1-R5 जिसका नेम है Introduction to Computer, वो हम कवर कर रहे हैं। इसमें हम लोग काफ़ी कुछ पढ़ चुके हैं। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे hexadecimal to octal and octal to hexadecimal conversion number system का। इससे पहले के सारे नंबर सिस्टम हम कंप्लीट कर चुके हैं। आपको कुछ भी कंफ्यूजन हो या कुछ ना समझ में आ रहा हो तो प्लीज़ कमेंट करिए, और अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो लास्ट वीडियोस देख लीजिएगा, आई बटन पे और डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। ओके, आगे इसके हम पढ़ेंगे what is internet, what is WWW, difference between internet and WWW। बहुत बार लोगों को लगता है कि दोनों चीज़ें एक ही हैं, तो उसके बारे में भी हम जानेंगे जिससे आपका कंफ्यूजन दूर हो जाए। नेक्स्ट है हमारा कुछ प्रोटोकॉल्स, कुछ एब्रीविएशन वर्ड्स हैं जिनके बारे में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो उनको भी हम डिस्कस करेंगे। URL, http, ftp, TCP, IP, और एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक है web browser, इनके बारे में भी हम अच्छे से समझेंगे। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की क्लास। ओके, तो नंबर सिस्टम में हम पढ़ रहे हैं Hexadecimal to octal conversion. यहाँ पर हमने एक Hexadecimal नंबर लिया है 3A4, और क्योंकि इसका बेस 16 है तो ये Hexadecimal नंबर है, और इसके आगे जो क्वेश्चन मार्क के साथ बेस 8 है तो वो हमारा क्या है, octal नंबर है। ओके, तो इसके लिए हमें क्या करना होता है कन्वर्जन के लिए, इन तीनों लेटर्स को या जितने भी यहाँ पर डिजिट्स हों उनको अलग अलग कर लिख लेते हैं। ओके, अलग अलग हमने लिख लिया है। अब 3 और 4 तो सेम ही रहेगा, बट ये ए जो है वो ए को हम नंबर में कन्वर्ट करेंगे। जैसे कि हमने बताया था कि 10 के लिए ए यूज करते हैं या ए की जगह पर 10 आता है, तो हम इसको पहले कन्वर्ट कर लेंगे। ओके, इस तरह से ये हमारा कन्वर्ट हो गया है। अब क्या करना है हमें, ये जो 4 आया है 4 का बाइनरी निकालना है। ओके, फिर ये 10 का भी बाइनरी निकालेंगे, फिर 3 का भी बाइनरी निकालेंगे। तो I hope आपको बाइनरी निकालना आता होगा, नहीं आता होगा तो एक बार देख लेते हैं। 2 को 4 से, 4 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 2 2 ज़ा 4, रिमाइंडर 0। फिर 2 को करेंगे तो 2 1 ज़ा 2, रिमाइंडर 0। तो आंसर क्या होगा, नीचे से ऊपर की तरफ आएगा तो आंसर होगा 1 0 0। ओके, इसी तरह से अगर हम 10 को करेंगे तो 2 5 ज़ा 10, रिमाइंडर 0, 2 2 ज़ा 4, रिमाइंडर 1, और 2 1 ज़ा 2, रिमाइंडर 0। तो ये मिलाकर कितना हो जाएगा, 1 0 1 0। ओके, तो इसी को हम यहाँ पर इस तरह से लिख लेंगे। 3 का करेंगे तो 11 आ जाएगा, 1 1। जब ये आ जाएगा तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आंसर आया था 1 0 0, जबकि हमने यहाँ पर एक 0 और बढ़ाया हुआ है। तो Hexadecimal का ये रूल होता है कि जब भी जो भी डिजिट आती है वो 4 डिजिट्स में होनी चाहिए। अगर 4 में नहीं है तो लेफ्ट साइड पे 0 लगा के हम उसे 4 डिजिट बना लेते हैं। 3 की है तो 1 0 लगाया, अगर 2 डिजिट का होता तो 2 0 लगाते। ओके, तो 10 में तो 4 डिजिट्स आ गई हैं तो कुछ नहीं करना है। 3 में 2 डिजिट्स हैं, बट क्योंकि इस तरफ 0 लगाने का कोई मतलब नहीं, इसलिए मैंने नहीं लगाया है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ओके, तो अब हमें क्या करना है, इन बाइनरी ये जो नंबर्स आए हैं इनको हमें octal में कन्वर्ट करना है। तो octal में कन्वर्जन के लिए 3 3 के पेयर्स बनाए जाते हैं। ओके, तो अब हम बना लेंगे यहाँ पर 3 3 के पेयर्स, यानी कि ये 1 0 0 ये हमारा यहाँ हो जाएगा। उसके बाद इसमें से 1 0 और ये वाला 0, ये 3 हो जाएंगे, तो 1 0 0 यहाँ भी आ जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर 2 डिजिट बचते हैं यानी 1 0, तो इस वाले 1 को ले लेंगे तो ये हो जाएगा 1 1 0 और ये 1 अलग हो जाएगा। ओके, तो कुछ इस तरह से ये हम लिख लेंगे, जिससे ये 3 3 के पेयर्स में कन्वर्ट हो गया है। अब हमें क्या करना है, इस बाइनरी का हमें डेसिमल निकालना है। ओके, तो बाइनरी टू डेसिमल निकालना आपको आता होगा।
इस तरह से हम निकाल लेंगे। 0 2 की पावर not है तो 0 रहेगा, 2 की 0 2 की पावर 1 है तो ये भी 0 रहेगा, और 1 2 की पावर 2 है तो 2 2 ज़ा 4 और 4 1 ज़ा 4, यहाँ आ गया 4, और इसको जब ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा 4। ओके, ये जो लास्ट वाली लाइन है ये यहाँ नहीं है, ये गलती से आ गई है, ठीक है। तो ये हो गया आपका आंसर 4 और वो 4 हम यहाँ लिख लेंगे। इसी तरह से इस 100 का भी यहाँ 4 आएगा, वो भी हम यहाँ लिखेंगे, और यहाँ पर 100 का क्या आ जाएगा, 6 आ जाएगा, तो वो हम यहाँ लिख लेंगे, और 1 का 1 ही रहता है। तो ये क्या आ गया 1644। तो ये हेक्सा से octal में कन्वर्ट हो गया है। ओके, तो आंसर हो गया हमारा 1644 octal. Octal to hexadecimal conversion. Octal to hexadecimal conversion में हमने वही लास्ट वाली डिजिट्स ली हैं, 1644 octal नंबर है जिसका हमें हेक्सा निकालना है। तो उसके लिए क्या करना है, इसके लिए भी हमें जितनी भी डिजिट्स हैं उनको अलग अलग लिख लेना है इस तरह से, और इन अलग अलग डिजिट्स का बाइनरी निकाल लेना है, यानी कि डेसिमल टू बाइनरी कन्वर्जन करना है। ओके, तो डेसिमल टू बाइनरी कन्वर्जन हमें आता है 2 2 ज़ा 4 रिमाइंडर 0, 2 1 ज़ा 2 रिमाइंडर 0, आंसर आया 100। तो नीचे से ऊपर की तरफ होता है आंसर, तो हो गया 100। नेक्स्ट हम 4 का निकालेंगे तो वो भी हमारा 100 आएगा, फिर 6 का निकालेंगे तो 110 और 1 का 1 ही रहता है। ओके, अब यहाँ पर क्या करना है हमें, इसको हमें क्या करना है, 4 के पेयर्स में लाना है, यानी 4 4 का पेयर्स बनाना है। ये अभी जो है 3 3 के पेयर्स में हमें दिख रहे हैं, 4 का पेयर बनाना है, तो 4 का पेयर बनाएंगे तो यहाँ से एक 0 इधर आ जाएगा, यानी 0 1 0 0, और यहाँ पे 1 0 बचा, और यहाँ पे से भी हम 2 डिजिट्स और ले लेंगे क्योंकि 4 के पेयर बनाना है, तो 1 0 1 0 हो गया, और यहाँ पर ये 1 बचा है और ये भी 1 है, तो लास्ट में जो बचेगा वही रहेगा, तो ये हो जाएगा आपका 1 1 1 0 1 0 और 0 1 0 0, यानी कि 4 4 के पेयर्स हमने बना लिए हैं। अब इन 4 के पेयर्स को हमें फिर से डेसिमल में कन्वर्ट करना है अलग से। ओके, तो यानी कि ये हो जाएगा 1 0 0 का हमारा, और उसके बाद इस 1 1 0 का हम करेंगे और इसी तरह से 1 1 का करेंगे, तो ये 1 0 0 का आएगा 4 और 1 0 1 0 का आएगा 10 और 1 1 का आएगा 3। ओके, अब हम इसमें, क्योंकि हमें पता है Hexadecimal नंबर सिस्टम में 10 नहीं होता है, 9 के बाद फिर ए आ जाता है, तो 3 और 4 तो सेम ही रहेगा और 10 की जगह ए हो जाएगा, तो ये इस तरह से हमारा आ जाएगा। ओके, तो अब हमारा आंसर क्या हो गया है, 1644 octal का 3A4, ये हमारा Hexadecimal है। ओके, I hope आपको ये समझ में आया होगा अच्छे से। तो इसकी प्रैक्टिस करिएगा, कुछ और नंबर्स ले लीजिएगा और इन सब की प्रैक्टिस करिएगा।
इसमें हमें सिर्फ एक टॉपिक और रह गया है जिसमें हम फ्रैक्शंस को कन्वर्ट करना बताएंगे आपको, और उसके बाद हमारा नंबर सिस्टम कंप्लीट हो चुका है। ओके, तो चलिए अब आगे की वीडियो हम देखते हैं जिसमें है internet. ओके,
तो जैसे कि हम जानते हैं M1-R5 में हमारा जो टॉपिक है वो है internet and WWW। Okay, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं internet क्या होता है। तो लास्ट वीडियो में हम देख चुके हैं कि नेटवर्किंग क्या होती है या नेटवर्क क्या होते हैं, टाइप ऑफ नेटवर्क्स हमने पढ़े थे। तो उससे हमें पता चला था कि internet जो है वो नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स है, यानी कि एक बहुत बड़ा नेटवर्क है जिसके अंदर बहुत सारे छोटे छोटे नेटवर्क जुड़े हुए होते हैं।
आप सभी जानते होंगे अच्छे से internet के बारे में। सब लोग मोबाइल चलाते हैं, मोबाइल में आप लोग आईडी बनाते हैं, व्हाट्सएप चलाते हैं, फेसबुक चलाते हैं, बहुत सारी चीज़ें चलाते हैं। तो उससे क्या समझ में आता है? यही समझ में आता है कि हम अपनी जगह पर अपने घर में रहते हुए पूरे वर्ल्ड में कहीं भी किसी से भी कांटेक्ट कर सकते हैं। फेसबुक पे जब हम बात करते हैं तो हमें पता चलता है कोई पर्सन है जो यूएस में है, सऊदी में है, या फिर अमेरिका में है, या फिर चीन में है, और वहाँ से वो बात कर रहा है और हम यहाँ पर उससे कांटेक्ट कर रहे हैं। उसके बाद हम उससे वॉइस कॉल भी कर सकते हैं, वीडियो कॉल भी कर सकते हैं और सब कुछ शेयर कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट्स भी शेयर कर सकते हैं। ये सब पॉसिबल हुआ है because of internet. Internet के बिना ये सब पॉसिबल नहीं था। तो हम जान लेते हैं कि internet की नॉर्मल डेफिनेशन क्या है। What is internet? अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो हम लिख सकते हैं the internet is the global system interconnected computer networks that uses the internet protocol suites to communicate between networks of devices। यानी कि internet जो है वो एक ग्लोबल सिस्टम है जिसमें बहुत सारे कंप्यूटर का नेटवर्क है। जितने भी वर्ल्ड में कंप्यूटर्स हैं जिन पर internet चलाया जाता है वो सब internet के नेटवर्क में आते हैं और वो TCP/IP protocols को यूज़ करते हैं। किस लिए? कम्युनिकेशन के लिए, यानी कि बातचीत करने के लिए, डिवाइसेस एंड रिसोर्सेज या डेटा और रिसोर्सेज शेयर करने के लिए इन प्रोटोकॉल्स को यूज़ किया जाता है बहुत सारे कंप्यूटर्स के बीच में। ओके, तो ये है internet. Internet में तीन चीज़ें होती हैं मेन जिसके बारे में हमें मालूम होना चाहिए। First is client, second is ISP and third is server. Okay, तो फर्स्टली हम जान लेते हैं कि what is client. Mobile और स्मार्टफोन tablets and computers. इस तरह के जो भी डिवाइसेस हमारे पास होते हैं जिससे हम कंप्यूटर में internet चला रहे होते हैं, वो हमारे क्लाइंट होते हैं। ओके, यानी कि हमारे हाथ में जो भी मोबाइल, कंप्यूटर या टैबलेट है जिस पर हम नेट चला रहे हैं वो हमारा क्लाइंट है। ओके, यानी कि हम चला रहे हैं तो हम उसके क्लाइंट हैं, लेकिन मेनली वो कंप्यूटर्स या वो डिवाइसेस ही क्लाइंट हैं आपके। ओके, अब नेक्स्ट है सर्वर क्या होता है। सर्वर वो कंप्यूटर्स हैं जहां पर वो सारी इंफॉर्मेशन स्टोर है जिसे हम एक्सेस कर रहे हैं, यानी कि हम जो भी सूचना, जो भी इंफॉर्मेशन internet के थ्रू प्राप्त कर रहे हैं वो हमें कहाँ से मिल रही है, सर्वर से मिल रही है। अब इन दोनों चीज़ों को जो जोड़ता है वो है हमारा ISP, यानी कि नेट हम किस तरह से चलाते हैं। नेट के बिना हम वहाँ पर इंफॉर्मेशन को रिट्राइव नहीं कर सकते या इंफॉर्मेशन को ले नहीं सकते। उसके लिए हमें internet कनेक्शन आपके कंप्यूटर या आपके क्लाइंट के पास होना चाहिए। तो क्लाइंट के पास internet कनेक्शन कहाँ से आता है, ISP के थ्रू आता है, यानी internet service providers. Okay, internet service providers ही हमें नेट कनेक्शन देते हैं, जैसे कि एयरटेल, BSNL, idea and जियो, ये हमारे ISPs कहलाते हैं और ये क्लाइंट एंड सर्वर को जोड़ने का काम करते हैं। ओके, तो अब हम थोड़ा सा जान लेते हैं हिस्ट्री ऑफ internet, यानी internet कब से शुरू हुआ और उसका क्या हिस्ट्री रही, इसके बारे में भी काफ़ी चीज़ें आती हैं, तो प्लीज़ अच्छे से देखिएगा और नोट्स ज़रूर बना लीजिएगा। 1969 में अर्पानेट नाम से internet का शुरुआत हुई थी। ओके, अर्पानेट में 4 कंप्यूटर्स को एक साथ जोड़ा गया था और इसका यूज़ मिलिट्री ने, अमेरिकन मिलिट्री में किया गया था। ओके, यानी कि इसकी शुरुआत जो है वो अमेरिका से हुई थी। अमेरिकन मिलिट्री ने इसका यूज़ किया था और 4 कंप्यूटर्स को आपस में कनेक्ट किया था और उनका डेटा एंड रिसोर्सेज शेयर किए थे। ओके, उसके बाद 1974 में अर्पानेट को टेली कम्युनिकेशन नाम दिया गया, टेली कम्युनिकेशन नेटवर्क नाम दिया गया और इसे नॉर्मल पर्सन्स के लिए यानी कि आम नागरिकों के लिए स्टार्ट किया गया। ओके, 1980 में NSF net आया और NSF net यानी कि national science foundation network. Okay, और इसकी शुरुआत NSF ने की थी, यानी नेशनल साइंस फाउंडेशन ने इसकी स्टार्ट किया था। 1982 में TCP/IP नाम से कुछ प्रोटोकॉल्स आए, यानी कि कुछ रूल्स बनाए गए।
उन्हें हम ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल या IP यानी internet प्रोटोकॉल्स के नाम से जानते हैं। 1990 में अर्पानेट को ख़त्म करके, फिनिश करके उसकी जगह पर internet आ गया और जो कि नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स कहा गया, यानी कि बहुत सारे नेटवर्कों का नेटवर्क जो था वो internet बन गया। तो इस तरह से हमने internet के बारे में अच्छे से जाना। अब हम जानते हैं WWW यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब। ये क्या है? वर्ल्ड वाइड वेब के बारे में ज़्यादातर लोग समझते हैं कि ये internet ही है, उसी को वर्ल्ड वाइड वेब कहा जाता है, बट ऐसा नहीं है। 1989 में ये ब्रिटिश साइंटिस्ट ने बनाया था जिनका नाम था टिम बर्नर ली। ये आप बहुत अच्छे से नोट कर लीजिएगा, ये भी पूछा जाता है कि ये WWW कब आया था, तो 1989 या 1990 भी बोल सकते हैं हम इसे। और इसे किसने बनाया था, तो British scientist Tim Berners Lee ने इसे बनाया था या स्टार्ट किया था। इसे हम WWW भी बोलते हैं, W3 भी बोलते हैं और वेब भी बोलते हैं। यानी वेब आप बोल रहे हैं तो इसका मतलब वर्ल्ड वाइड वेब ही आप कह रहे हैं। ओके, तो difference between WWW and internet. The internet is a global network of networks while the web, also referred formally as WWW, is collection of information which is accessed via the net, via the internet. Another way to look at this difference is the internet is infrastructure while the web is service on top of that infrastructure. Okay, तो इससे हमें ये पता चल रहा है कि जो internet है वो ग्लोबल नेटवर्क है और उस नेटवर्क के अंदर जो भी हम इंफॉर्मेशन देखते हैं या इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र करते हैं वो पॉसिबल है WWW यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब की जगह, वर्ल्ड वाइड वेब की वजह से। ओके, इंफ्रास्ट्रक्चर कह सकते हैं हम कि एक तरह का internet जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर है, एक तरह का हार्डवेयर है और जिसमें जो सर्विसेज होती हैं वो हमें सॉफ्टवेयर यानी कि WWW देता है। ओके, तो internet जो है वो हमें पूरे वर्ल्ड में कनेक्ट करने की फैसिलिटी देता है। कनेक्ट करने के बाद हम जो इंफॉर्मेशन सर्च करते हैं या फिर डेटा शेयर करते हैं वो पॉसिबल होता है WWW यानी वर्ल्ड वाइड वेब की वजह से। ओके, अगर हम इस डिफरेंस को और अच्छे से समझना चाहें तो हम इस तरह से समझ सकते हैं कि जो internet है वो हमारा आया था 1969 में, अर्पानेट के नाम से शुरू हुआ था। अर्पानेट का फुल फॉर्म ज़रूर याद कर लीजिएगा, advance research project agency network. Okay, internet में बहुत सारे कंप्यूटर्स का नेटवर्क है, यानी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं वायर्स के थ्रू और वायरलेस नेटवर्क के थ्रू भी। ICP and IP ये प्रोटोकॉल्स यूज़ होते हैं और internet जो है वो इंडिपेंडेंट है, यानी उसको चलाने के लिए किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती। इस internet को हम हार्डवेयर भी बोल सकते हैं। जबकि WWW की बात करें तो ये आया 1993 में और इसका जो फर्स्ट नेम था वो था NSF net और इसमें files and folders and documents को स्टोर किया जाता है, शेयर किया जाता है। ये सब काम WWW की वजह से पॉसिबल है। इसमें जो प्रोटोकॉल यूज़ किया जाता है वो HTTP है, यानी हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, और ये डिपेंडेंट होता है internet पर। internet के बिना WWW कोई वर्क नहीं कर सकता, इसलिए हम कह सकते हैं कि ये सॉफ्टवेयर का वर्क करता है। ओके, तो जैसे कि हमने जाना कि WWW क्या करता है, इंफॉर्मेशन स्टोर करता है। ओके, उसके अलावा हम जो भी वेब पेज बनाते हैं उनको ऑर्गेनाइज करना और उनको लिंक कराना, ये भी इसी का काम होता है। ऑर्गेनाइज करना और लिंक कराने का मतलब है कि एक जगह से या एक जगह पर रहते हुए हम डायरेक्टली किसी और जगह पर पहुंच सकते हैं। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा जब आप सर्चिंग करते हैं तो कुछ जगहों पर कुछ टेक्स्ट जो है वो ब्लू कलर में होता है, उसके नीचे अंडरलाइन भी होती है और उसके ऊपर अगर माउस पॉइंटर ले जाते हैं तो वो हैंड बन जाता है। तो वो जो है वो लिंक होता है और जब आप उस पर क्लिक करते हैं तो वो किसी और पेज को ओपन कर देता है। तो वो पॉसिबल है क्योंकि वो जो डॉक्यूमेंट्स बने हैं वो हाइपर टेक्स्ट के फॉर्म में बने हुए हैं। हाइपर टेक्स्ट की वजह से ही हम लिंकिंग कर पाते हैं, यानी डॉक्यूमेंट्स को एक दूसरे से लिंक कर पाते हैं। अब हाइपर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट क्रिएट किए जाते हैं कुछ लैंग्वेजेस के थ्रू, जिसमें से फर्स्ट है हमारी HTML। HTML hyper text markup language कहलाती है। इसे हम वेब डिज़ाइनिंग लैंग्वेज भी बोलते हैं। HTML में हम टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स भी बना सकते हैं, उसमें पिक्चर्स, ऑडियो, वीडियो, साउंड्स सारी चीज़ें हम ऐड कर सकते हैं या इन सबको मिलाकर डॉक्यूमेंट्स तैयार किए जाते हैं। इसके बाद DHTML आया था, जिसे डायनेमिक HTML भी बोलते हैं, बट उसका नाम बाद में चेंज करके CSS कर दिया गया। इसे कहते हैं कैस्केडिंग स्टाइल शीट।
ओके, तो ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर लैंग्वेजेस हैं। उसके अलावा इसी में हम और यूज़ करते हैं जावा स्क्रिप्ट, वीबी स्क्रिप्ट, अब हम और भी चीज़ें यूज़ करने लगे हैं, PHP वगैरह। तो हम लोग ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे यहाँ पर, लेकिन फ़िलहाल इंट्रोडक्शन में आप लोग इन सब के फुल फॉर्म्स अच्छे से देख लीजिएगा, वो बहुत ज़रूरी और इम्पोर्टेंट है। ओके, अब हम बात करते हैं HTTP। HTTP की, जैसे कि हमने अभी पढ़ा कि HTTP जो है वो एक प्रोटोकॉल है जिसे WWW use करता है। इसे बोलते हैं हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। जैसे कि हमने हाइपर टेक्स्ट के बारे में समझा कि जब एक जगह से दूसरी जगह डायरेक्टली हम पहुंच जाएंगे लिंक के थ्रू, तो वो काम जो होगा वो कौन करेगा, वो HTTP rule या प्रोटोकॉल जो है वही करेगा। ओके, तो HTTP के साथ S भी कभी कभी होता है, इसे कहते हैं HTTPS, यानी कि hyper text transfer protocol secure. Okay, तो सिक्योर इसलिए होता है, कुछ वेबसाइट्स जो हैं वो सिक्योर होती हैं, उनके आगे S लगा होता है। यानी कि अगर आप आजकल पेमेंट के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, बहुत सारे हम देख रहे हैं कि क्राइम्स होते हैं, यानी कि हैकिंग हो जाती है, जिसकी वजह से बहुत बार हमारे अकाउंट्स भी हैक हो जाते हैं। तो वहाँ पर लोग डरने लगे थे कि हम internet का यूज़ करें या ना करें, क्योंकि अगर हमारा अकाउंट हैक हो गया तो हमारा और लॉस हो सकता है। तो उसके लिए ये एक बनाया गया कि HTTPS जो है वो सिक्योर वेबसाइट्स हैं, उनसे जब आप करेंगे तो आपको इस तरह की प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी। ओके, इसके साथ ही एक और प्रोटोकॉल है FTP, जिसे कहते हैं फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। जब किसी फाइल को हम ट्रांसफ़र करते हैं, यानी कि जब हम कोई फाइल व्हाट्सएप के थ्रू या ईमेल के थ्रू सेंड करते हैं, तो वो पॉसिबल होता है FTP protocol के थ्रू। ओके, नेक्स्ट है डाउनलोडिंग। डाउनलोडिंग क्या होती है? डाउनलोडिंग में हम कह सकते हैं कि जो इंफॉर्मेशन सर्वर पर है उसे अगर हम क्लाइंट पर लाते हैं तो वो कहलाती है डाउनलोडिंग। यानी कि हम लोग जब internet यूज़ कर रहे होते हैं तो जो चीज़ हम internet से लेते हैं वो हमारी डाउनलोडिंग कहलाती है। इसी तरह से जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास है और हम सर्वर पर दे रहे हैं, यानी कि क्लाइंट अगर सर्वर को कुछ दे रहा है तो वो क्या कहलाएगा, अपलोडिंग। ओके, तो डाउनलोडिंग ज़्यादा की जाती है, अपलोडिंग कम की जाती है। ओके, जो कुछ भी हम लोग देखते हैं internet पे वो पेजेस होते हैं जिसे हम वेब पेज बोलते हैं। internet पे जो भी पेजेस होते हैं उन्हें हम वेब पेज बोलते हैं। और जब कई सारे पेजेस का एक ग्रुप बना दिया जाता है तो उसे हम बोलते हैं वेबसाइट। जैसे कि आप Nielit की ही वेबसाइट देखिए तो बहुत सारे पेजेस मिलेंगे उसमें आपको। एक जगह लिंक पे क्लिक करेंगे तो दूसरा पेज और दूसरे पे क्लिक करेंगे तो तीसरा पेज, इस तरह से पेजेस एक दूसरे से जुड़े होते हैं। लेकिन वो कुछ पर्टिकुलर पेजेस होते हैं जो एक दूसरे से जुड़े होते हैं, उसे हम वेबसाइट कहते हैं। और किसी भी वेबसाइट का जो फर्स्ट पेज होता है उसे होम पेज बोला जाता है। क्या बोला जाता है? उसे होम पेज बोला जाता है। और ये भी क्वेश्चन आपके पेपर में आता है। वेब पोर्टल, वेबसाइट को हम वेब पोर्टल भी बोल सकते हैं या बोलते हैं। वेबसाइट क्या होती है? अभी जैसे मैंने बताया कई सारे वेब पेजेस का जो ग्रुप होता है वो वेबसाइट होती है और उसका एक नेम होता है। जैसे यहाँ पर लिखा है www.google.co.in। Okay, तो इस पर एक और टॉपिक आता है जो है URL। URL को हम बोलते हैं यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। जब हम किसी पर्टिकुलर पेज को सर्च करते हैं तो उसके लिए जिस चीज़ की ज़रूरत होती है वो होता है URL। URL जितने भी पेजेस हैं, अब नेट पर बहुत कुछ है, जैसे कि हमें पता है कई करोड़ कंप्यूटर्स जो हैं वो internet के थ्रू एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। अब उन सारे कंप्यूटर्स पर बहुत सारी इंफॉर्मेशन है जो कि internet से कनेक्टेड है, या सर्वर पर कई करोड़ या कई मिलियंस पेजेस होंगे जो वहाँ पर स्टोर हैं। उनमें से आप जिस पर्टिकुलर पेज को चाहते हैं उसे सर्च करना इजी नहीं है, बट ये पॉसिबल है URL के थ्रू। ओके, तो URL में तीन चीज़ें होती हैं, protocol, address and path. Okay, जैसे कि हम जानते हैं प्रोटोकॉल हमारा http हो गया, और उसके आगे अगर हम बात करें, हम यहाँ पर एक Nielit का ही हमने एग्जाम्पल लिया है, वहाँ से हमने एक लिंक कॉपी किया है। इसमें हमारा ये जो है रेड कलर में ये हमारा प्रोटोकॉल है student.nielit.gov.in, ये आपकी वेबसाइट है, अगर आप कुछ सर्च करना चाहें तो इस पर जा सकते हैं। तो ये हमारा क्या कहलाएगा, ये हमारा डोमेन नेम कहलाएगा। और इसके आगे ये जो लिखा हुआ है ये हमारा पाथ कहलाएगा। अब पाथ क्या होता है अगर आपको नहीं पता है, वैसे शायद मैंने बताया है इससे पहले, वो भी मैं अभी आपको बताती हूँ। यहाँ पर आप देख लीजिए कि ये हमारा प्रोटोकॉल है, ये हमारा डोमेन नेम हो गया है और ये हमारा पाथ है। ओके, तो अगर हमें पाथ के बारे में मालूम करना है तो मैं आपको बता दूं, जैसे कि आप लोग कंप्यूटर में कई सारे फोल्डर्स ओपन करते हैं, एक फोल्डर के अंदर दूसरा फोल्डर होता है। जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको एग्जांपल दिखाने के लिए ई ड्राइव ओपन की है। मेरे कंप्यूटर की ई ड्राइव में थंबनेल्स नाम से एक फोल्डर है। उस फोल्डर को ओपन करने पर एक और फोल्डर मिलता है which is O level. O level के नाम से एक और फोल्डर है और जब इसको ओपन किया हमने तो यहाँ पर बहुत सारे मेरे डॉक्यूमेंट्स हैं। ओके, तो ये हमारा क्या हो गया है, पाथ हो गया है। ठीक है, तो I hope आपको समझ में आया होगा कि पाथ क्या होता है। तो जैसे जैसे आप इंफॉर्मेशन ओपन करते रहते हैं वैसे वैसे पाथ उसका आगे बढ़ता रहता है। ओके, तो उस पाथ में एक और चीज़ है, उस URL में एक और चीज़ है जिसे बोलते हैं टॉप लेवल डोमेन, यानी URL का ही एक पार्ट है जिसे बोलते हैं TLDs, यानी कि टॉप लेवल डोमेन। ये टॉप लेवल डोमेन क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा बहुत सारी वेबसाइट के आगे लिखा होता है .com, .in, .co, इस तरह से, तो उसे हम बोलते हैं TLDs। Okay, जैसे .gov का मीन्स होता है गवर्नमेंट वेबसाइट, .edu का मीन्स होता है एजुकेशनल वेबसाइट, और .com यानी कि कमर्शियल वेबसाइट जो कि बिजनेस के लिए होती है, .co यानी कंपनी की वेबसाइट, .in यानी इंडिया की वेबसाइट, .pak यानी पाकिस्तान की वेबसाइट और .us यानी अमेरिका की वेबसाइट। ओके, तो ये हमें हेल्प करती हैं, ये internet को हेल्प करती हैं किसी भी पर्टिकुलर वेबसाइट को ओपन करने में। ओके, जिससे ये सर्चिंग जो है वो ईज़िली कर पाता है। इन्हें हम सब डोमेन भी बोलते हैं। ओके, I hope आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई होंगी। अब हम बात करते हैं web browser की। web browser क्या होता है? जैसे कि मैंने पहले की क्लासेस में भी बताया है कि web browser जो है वो एक एप्लीकेशन है जिसके थ्रू हम internet एक्सेस करते हैं। ओके, बिना web browser के हम internet को एक्सेस नहीं कर पाते हैं या कर नहीं सकते हैं, तो web browser बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अब आपने बहुत सारे web browser सुने होंगे जैसे गूगल क्रोम, मोजिला और भी बहुत सारे, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं फर्स्ट web browser या इस तरह के, तो वो आपको मालूम होना चाहिए। तो उसके लिए हम यहाँ पर बात करेंगे इस तरह के ये सारे वेब ब्राउज़र्स हैं, तो हम एक एक करके सब पर डिस्कस कर लेते हैं। अगर फर्स्ट web browser पूछा जाता है तो वो है फर्स्ट web browser है मोज़ेक। ओके, 1993 में आया था और इसे बनाया था मार्क एंड्रेसन ने। ये मैं इसलिए बता रही हूँ कि ये क्वेश्चन ज़रूर आता है। ओके, तो अच्छे से आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा नेटस्केप नेविगेटर जो कि आया था 1994 में। ओके, और इसे नेटस्केप कंपनी ने बनाया था।
नेक्स्ट है हमारा इंटरनेट एक्सप्लोरर, जो 1995 में आया था। ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर रहा, ये बहुत ज़्यादा चला। अब इसकी इम्पोर्टेंस थोड़ी कम हो गई है, लेकिन ज़्यादातर ये बहुत काम आया है। इसे माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया था। अब इसी माइक्रोसॉफ्ट ने इसे अपडेट भी कर दिया है, उसके बारे में मैं अभी बताती हूँ आपको। नेक्स्ट आया 2008 में गूगल क्रोम। गूगल क्रोम भी इस टाइम पे बहुत ज़्यादा फेमस है, यानी कि टॉप web browsers में से एक है। नेक्स्ट है हमारा मोजिला फायरफॉक्स, जो 2002 में आया, और web browser सफारी है जो 2003 में आया। उसके बाद यूसी ब्राउज़र्स भी 2004 में आ गए। यूसी वेब ने बनाया था इसे, बट अब जो है ये अलीबाबा ग्रुप में है, क्योंकि अलीबाबा ग्रुप ने इसे परचेज कर लिया है। क्रोमियम 2008 में ये भी आया था। और अब जो माइक्रोसॉफ्ट एज का 2015 में इसका अपडेटेड वर्जन आया है, यानी अगर लेटेस्ट अपडेटेड वर्जन पूछा जाए किसी का तो माइक्रोसॉफ्ट का एज है, यानी इंटरनेट एक्सप्लोरर का। ओके, ओपेरा मिनी 1995 में हम लोग जानते हैं ओपेरा को ओपेरा मिनी के नाम से जानते हैं, बट ओपेरा जो था वो 1995 में आया था और ओपेरा मिनी जो है ये इसका नेक्स्ट वर्जन है जो 2006। Linux is a text browser. तो web browser दो तरह के होते हैं, graphic web browsers and Linux web browsers. तो अगर हम ग्राफिक web browser की बात करें तो जो मोज़ैक है हमारा वो ग्राफिक web browser है, जबकि लाइनक्स जो है वो हमारा टेक्स्ट web browser है। ओके, इसका ध्यान रखिएगा, हो सकता है इसके नाम से भी क्वेश्चन आ जाए। नेक्स्ट है सर्च इंजन। सर्च इंजन क्या होता है? बहुत बार लोग web browser और सर्च इंजन को सेम मानते हैं, बट ये सेम नहीं है। सर्च इंजन वो होता है जो किसी भी इंफॉर्मेशन को सर्च करने के लिए ही पर्टिकुलर यूज़ किया जाता है, जिसमें आपका गूगल जो है वो सबसे फास्ट और टॉप वेब सर्च इंजन है। गूगल को ही सर्च इंजन माना जाता है मेनली। उसके अलावा याहू, बिंग, आस्क मी, ये सारे भी हमारे सर्च इंजन्स हैं। ओके, ब्राउजिंग एंड सर्फिंग क्या होती है? जब हम internet पर कुछ भी सर्च कर रहे होते हैं उस टाइम पर जो भी हमें पेजेस दिखाई देते हैं, इधर से उधर हमें जाना पड़ता है, वही सब हमारी ब्राउजिंग एंड सर्फिंग कहलाती है। अपनी पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन पर पहुंचने के लिए जितनी सारे पेजेस तक हम जाते हैं वो हमारी ब्राउजिंग या उसे ही हम सर्फिंग भी बोलते हैं। ओके, आज के टाइम में मोर देन 350 करोड़ यूज़र्स हैं internet के पूरे वर्ल्ड में। ओके, तो ये बहुत बड़ा आंकड़ा होता है। और नेक्स्ट है हमारा एडवांटेज। अब आप जानते हैं किसी भी चीज़ को जब हम यूज़ करते हैं, चाहे वो कोई भी चीज़ हो, उसके कुछ एडवांटेजेस होते हैं और कुछ डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। यानी कि उससे फ़ायदा भी होता है, उससे नुकसान भी होता है। लेकिन ये डिपेंड करता है हम पर कि हम उससे फ़ायदा उठा रहे हैं कि हम उससे नुकसान उठा रहे हैं। ओके, आप जो चाहेंगे वो आप उठा सकते हैं। तो I hope आप लोग फ़ायदा ही उठाएंगे। तो मैं एडवांटेजेस पहले बता रही हूँ आपको। इसमें जो है हम ऑनलाइन बिल्स का पेमेंट कर सकते हैं, electricity bill, water bill, house tax bill और इसी तरह से बहुत सारे बिल्स। पहले हमें क्या करना पड़ता था, इन सब के लिए बहुत बड़ी लंबी लाइन लगानी पड़ती थी, जाना पड़ता था, स्पेशली टाइम निकालना पड़ता था। बट अब ऐसा नहीं है, हम बिना लाइन लगे घर से ही सिर्फ कुछ सेकंड्स में इन सारे बिल्स का पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद है सेंड एंड रिसीव इंफॉर्मेशन। किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन हो, पिक्चर्स में, वीडियो में, ऑडियो में या फिर डॉक्यूमेंट्स में, हम उसे सेंड भी कर सकते हैं और रिसीव भी कर सकते हैं ईज़िली। ऑनलाइन ऑफिस, बहुत सारे काम जो हैं वो ऑनलाइन हो रहे हैं, तो ऑनलाइन ऑफिसेस बन गए हैं। ऑनलाइन शॉपिंग्स हो रही हैं, अमेज़ॉन, और उसके अलावा अब तो कुकिंग के लिए ज़ोमैटो वगैरह यूज़ हो रहा है कि आप कुक फूड मंगा सकते हैं वहाँ से। फिर बिज़नेस प्रमोशन हो रहे हैं, हम लोग जो भी बिज़नेस करते हैं उसको प्रमोट करने के लिए हम ऑनलाइन internet का यूज़ करते हैं। ऑनलाइन जॉब डिटेल्स हमें मिल जाती हैं, एप्लीकेशंस हम फिल करते हैं वो भी ऑनलाइन करते हैं। उसके अलावा फ्रीलांसिंग हो रही है, जैसे कि यूट्यूबर्स जो हैं वो भी एक तरह के फ्रीलांसर कहलाते हैं। उसके अलावा और भी बहुत कुछ किया जाता है, ब्लॉगिंग और भी बहुत कुछ। तो अगर आप इसके बारे में अच्छे से सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। एंटरटेनमेंट तो ऑनलाइन होता ही है, यूट्यूब पर हम वीडियोस, फिल्म, मूवीज़ कभी भी कहीं भी किसी भी तरह की किसी भी लैंग्वेज की हम देख सकते हैं। ओके, तो अब हम बात कर लेते हैं कुछ डिसएडवांटेजेस की। internet से कुछ डिसएडवांटेज भी होते हैं, जैसे कि है waste of time, time waste हो जाता है। अगर आप फेसबुक या इस तरह की कोई चीज़ खोल कर बैठ जाते हैं तो आपको पता भी नहीं चलेगा, तो आपका टाइम निकल गया। internet फ्री नहीं है, उसके लिए हमें पेमेंट करना पड़ता है, तो एक्सपेंस भी है। एक्सप्लॉयटेशन एंड वायलेंस इमेजेस, कुछ गलत तरह की इमेजेस भी हमारे सामने आती हैं, कुछ हमें प्रोवोक भी किया जाता है लड़ाई झगड़े के लिए या इस तरह के लिए। तो बेहतर है कि हम लोग अच्छी चीज़ें देखें, ऐसी चीज़ें ना देखें जिनसे हमारा दिमाग में कुछ गलत बातें जाएं। ओके, नेक्स्ट है हैकिंग। जैसे मैंने बताया था कि अकाउंट्स हैक कर लिए जाते हैं तो आपका पैसा जो है वो अकाउंट से निकल जाता है, ये इसकी बहुत बड़ी डिसएडवांटेज एडवांटेज है। कुछ चीटिंग्स होती हैं, लोग ऑनलाइन बिजनेस चलाते हैं, पैसे यहाँ सबमिट कर दिए, वहाँ सबमिट कर दिए, इस तरह का बोलकर, और फिर वो ऑनलाइन से हट जाते हैं और हम उनका कुछ नहीं बिगाड़ पाते। Next, spam email and advertisement. Spam email जो होते हैं, जो पब्लिसिटी के लिए लोग यूज़ करते हैं, हर एक को मेल्स भेजते हैं, वो होते हैं। internet एडिक्शन, बहुत सारे लोग आजकल internet के एडिक्ट हो गए हैं। एडिक्ट, किसी भी चीज़ का एडिक्ट होना बहुत गलत है, यानी लत जिसे कहते हैं, वो लत नहीं होनी चाहिए। उससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्थ इफ़ेक्ट पड़ता है, यानी कि आपकी हेल्थ ख़राब होती है, जिसमें आइज़ का तो बहुत ज़्यादा है, उसके अलावा भी और भी सारे बहुत सारे नुकसान होते हैं। तो I hope आपको समझ में आया होगा एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस internet की, और आप कोशिश करिए कि आप इससे एडवांटेज उठाएं, डिसएडवांटेज ना उठाएं, यानी कि गेम्स खेलकर या फिजूल में भी चलाकर टाइम वेस्ट ना करें। हाँ, अगर कोई बिज़नेस करते हैं उसके प्रमोशन के लिए आप कर रहे हैं तो अच्छी बात है। नेक्स्ट है आपका फुल फॉर्म्स। यहाँ पर मैंने जो भी आपको पढ़ाया है उसकी कुछ फुल फॉर्म्स हैं जो मैंने दी हैं, और कुछ ऐसे भी फुल फॉर्म्स हैं जो मैंने अभी नहीं पढ़ाया है, जो कि मैं आपको नेक्स्ट क्लास में पढ़ाऊँगी, तो उसकी भी आपको यहाँ पर हमने फुल फॉर्म्स दे दी हैं। और जैसे कि मैंने बताया था आपको कि फुल फॉर्म्स आप एक जगह पर लिख लीजिएगा और उसको एक बार रोज़ रिवाइज़ कर लीजिएगा, जिससे आपको वो लर्न हो जाए। तो I hope आप लोगों ने मेरे इंस्ट्रक्शन फॉलो किए होंगे, तो आप लोग नोट कर लीजिए इसे भी उसी जगह पर, और ख़ुश रहिए। टेक केयर, नेक्स्ट क्लास का वेट करिए। Okay, bye.